मरहबा बिलमदरसती, मरहबा बिलमदरसती।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Sunday Madrasah में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपने पिछले एपिसोड को अच्छे से घर में उसकी प्रैक्टिस की होगी और पढ़ा होगा। तो चलिए इसी के साथ आज हम फिर स्टार्ट करेंगे कि किस तरह से अरबी हर्फ को पढ़ा जाए। तो आज के दर्स में हम हर्फ़ इल्लत देखेंगे कि हर्फ़ इल्लत को किस तरह से उसकी अदायगी करना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा या ज़ेर फ़ी। जैसे पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि अगर ज़बर के साथ आएगा तो सिर्फ इतना साउंड आएगा, फ़ा ज़बर फ़ा। अगर ज़ेर के साथ आया तो फ़ा ज़ेर फ़ी, अगर पेश के साथ आया तो फ़ा पेश फ़ू। मगर यहाँ पे इल्लत क्या आ गई, ज़ेर के साथ या भी आ रहा है, तो हमें उसे थोड़ा सा खींचना है, यानी दो फिंगर के बराबर उसे हमें खींच के पढ़ना है। जिस तरह से फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा या ज़ेर फ़ी। ये इसलिए बार बार इसकी प्रैक्टिस कर रही हूँ ताकि समझ में आ जाए कि दो फिंगर के बराबर हमें इसे खींच के अदा करना है। हमारा अगला जो हर्फ है वो है अलिफ के साथ, यानी ज़बर जो आया है वो अलिफ के साथ आया है, तो इसे भी हमें थोड़े खींच के अदा करना है। फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा। हमारा जो अगला हर्फ है फ़ा वाव पेश फू, फ़ा वाव पेश फू। हमारा जो अगला हर्फ है कौफ वाव पेश कू, कौफ वाव पेश कू। हमारा जो अगला हर्फ है कौफ अलिफ ज़बर कौ, कौफ अलिफ ज़बर कौ। अगला जो हर्फ है कौफ या ज़ेर की, कौफ या ज़ेर की। जो हमारा अगला हर्फ है काफ या ज़ेर की, काफ या ज़ेर की। जो हमारा अगला हर्फ है कैफ अलिफ ज़बर का, कैफ अलिफ ज़बर का। हमारा जो अगला हर्फ है कैफ वाव पेश कू, कैफ वाव पेश कू। हर्फ़ इल्लत फिर आपको बताऊं, खींचना यानी दो फिंगर के बराबर, या फिर इस तरह से अगर हम मिसाल दे दें अपने बच्चों को, जिस तरह से फ़ा ज़बर फ़ा, बा ज़बर बा, यानी फिंगर हमारा कैसे उठता है उतना ही साउंड आना चाहिए। मगर अगर ज़बर के साथ अलिफ आ गया तो हमारा फिंगर एक बार बा अलिफ ज़बर बा, यानी एक बार ऊपर हुआ और फिर बंद हुआ, इतना हमें खींचना है। अगर हम इसी तरह से, यानी इसे अलिफ मद्दी भी कहा जाता है, या मद्दी भी कहा जाता है, वाव मद्दी भी कहा जाता है, मगर उसका साउंड हमारे दो फिंगर के बराबर होना चाहिए, यानी एक बार खुले और एक बार बंद हो, इतनी ही हमें खींचना है। तो जिस तरह से अभी हम पढ़े थे कैफ अलिफ ज़बर का, कैफ वाव पेश कू, लाम वाव पेश लू। चलिए एक साथ बढ़ते हैं हम अगले हर्फ की तरफ। लाम या ज़ेर ली, लाम अलिफ ज़बर ला, मीम अलिफ ज़बर मा, मीम वाव पेश मू, मीम या ज़ेर मी, नून या ज़ेर नी, नून वाव पेश नू, नून अलिफ ज़बर ना, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव वाव पेश वू, वाव या ज़ेर वी, हा या ज़ेर ही, हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हमज़ा वाव पेश ऊ, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा या ज़ेर ई, या या ज़ेर ई, या अलिफ ज़बर या, या वाव पेश यू। ये हमने पढ़ा हर्फ इल्लत। जब ज़बर के साथ अलिफ आ गया, ज़ेर के साथ या आ गया, पेश के साथ वाव हो गया, इसे हमने पढ़ा दो फिंगर के बराबर हमने खींचा, उसे कहते हैं हर्फ इल्लत। मगर अब आइए ज़बर के साथ वाव आ जाए या ज़ेर के साथ, ज़बर के साथ या आ जाए। पहले हमने पढ़ा था ज़बर के साथ अलिफ का आना, ज़ेर के साथ या का आना, पेश के साथ वाव आना, इसे अलिफ मद्दी, या मद्दी, वाव मद्दी भी कहा जाता है। मगर अब हम जो अभी पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट दर्स में, इसमें है ज़बर के साथ वाव का आना, ज़बर के साथ या का आना, तो उसे किस तरीके से पढ़ेंगे वो हम इसमें सीखेंगे। चलिए हमारा जो हर्फ है अलिफ वाव ज़बर औ, ये देखिए ज़बर के साथ वाव आ गया, तो अलिफ वाव ज़बर औ, बा वाव ज़बर बो, ता वाव ज़बर तो, सा वाव ज़बर सो। अभी देखिए ज़बर के साथ या आ गया। अलिफ या ज़बर ए, बा या ज़बर बे, ता या ज़बर ते, सा या ज़बर से, जीम या ज़बर जय, हा या ज़बर है, हा वाव ज़बर हौ, ख वाव ज़बर खौ, खा या ज़बर खे, दाल या ज़बर दे, दाल वाव ज़बर दो, दाल वाव ज़बर दो, दाल या ज़बर दे, रो या ज़बर रोए, रो वाव ज़बर रो, रो अलिफ ज़बर रो, रो वाव पेश रू, रो या ज़ेर री। देखा आपने, जब रो के साथ ज़बर आया तो रो मोटा अदा हुआ, पेश आया तो भी रो मोटा हुआ, मगर अगर रो के साथ ज़ेर आ जाएगा तो रो पतला पड़ा जाता है। रो या ज़ेर री, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा वाव ज़बर ज़ो, ज़ा वाव पेश ज़ू। हमारा अगला जो हर्फ है सीन वाव पेश शू, सीन वाव ज़बर सौ, सीन अलिफ ज़बर सा, सीन या ज़ेर सी, सीन या ज़बर सै, फ़ा या ज़बर फ़ै, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, फ़ा वाव पेश फ़ू, फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा वाव ज़बर फ़ो, लाम वाव ज़बर लो, लाम अलिफ ज़बर ला, लाम या ज़बर लै, लाम या ज़ेर ली, लाम वाव पेश लू, जीम वाव पेश जू, जीम या ज़बर जै, जीम वाव ज़बर जौ, जीम या ज़ेर जी, जीम अलिफ ज़बर जा, हा या ज़बर है, हा वाव ज़बर हो, ऐन वाव ज़बर औ, ऐन या ज़बर ऐ, गैन या ज़बर गै, गैन वाव ज़बर गौ, काफ वाव ज़बर कौ, काफ या ज़बर कै, मीम या ज़बर मैं, मीम वाव ज़बर मौ। इसी के साथ हम बढ़ते हैं अगले हर्फ की तरफ। अब यहाँ पे जो हमने तोड़ तोड़ के पढ़ा ताकि बच्चे बहुत इजी से अब हर्फ को ज्वाइन करके पढ़ना सीख जाए। अभी तक तो हमने हर्फ इल्लत जितने थे तोड़ के पढ़ा थे, दो दो हर्फ के साथ, ज़बर के साथ किस तरह अदा करना है। पहले हमने पढ़ा कि हर्फ किस तरह से लिखे जाते हैं और उसकी पहचान क्या है। फिर हमने जॉइंट हर्फ सीखा कि अगर एक हर्फ के साथ दूसरा हर्फ जॉइंट हो जाता तो उसकी शक्ल कैसे हो जाती। फिर हमने सीखा कि ज़बर आ जाए तो उसका साउंड क्या होगा, ज़ेर आ गया तो उसका साउंड क्या हो गया, पेश आया तो उसका साउंड क्या हुआ। अब फिर उसके बाद हमने सीखा कि ज़बर के साथ अलिफ आ गया तो क्या साउंड निकलेगा, ज़ेर के साथ या आ गया तो क्या साउंड निकलेगा, पेश के साथ वाव आया तो क्या साउंड निकलेगा। फिर हमने सीखा जज़म। अब हम सारे हर्फ को जितने हमने सीख लिया, अब इसमें ज्वाइन करके बताएंगे कि उसे कैसे अदा करना है। तो देखिए, दा अलिफ ज़बर दा, दा अलिफ ज़बर दा, दा दा, दा अलिफ ज़बर दा, दाल या ज़ेर दी, दा दी, नून अलिफ ज़बर ना, नून अलिफ ज़बर ना, ना ना, नून अलिफ ज़बर ना, नून या ज़ेर नी, ना नी, जीम अलिफ ज़बर जा, लाम अलिफ ज़बर ला, जा ला, जीम अलिफ ज़बर जा, लाम या ज़ेर ली, जा ली, बा अलिफ ज़बर बा, लाम अलिफ ज़बर ला, बा ला, बा अलिफ ज़बर बा, लाम या ज़ेर ली, बा ली, कैफ अलिफ ज़बर का, लाम अलिफ ज़बर ला, काला, कैफ अलिफ ज़बर का, लाम या ज़ेर ली।
काली, जीम वाव पेश जू, ता अलिफ ज़बर ता, जूता, जीम वाव पेश जू, ता या ज़ेर ती, जूती, नून अलिफ ज़बर ना, लाम या ज़ेर ली, नाली, खो अलिफ ज़बर खो, लाम या ज़ेर ली, खौली, खो अलिफ ज़बर खो, लाम वा पेश लू, खालू, ता अलिफ ज़बर ता, हमज़ा या ज़ेर ई, ता ई, दाल अलिफ ज़बर दा, हमज़ा या ज़ेर ई, दा ई, मीम अलिफ ज़बर मा, हमज़ा या ज़ेर ई, मा ई। बस इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, बढ़ते हैं मोरल स्टोरी की तरफ। खुदा हाफिज़।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, सलाम अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम Sunday Madrasah में। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। ये स्टोरी है एक टीचर की और उनके स्टूडेंट्स की, और आप इस स्टोरी से बहुत ही आसानी से रिलेट कर सकेंगे। एक बार एक ज़माने में एक टीचर था और उसके बहुत सारे स्टूडेंट्स थे, लेकिन एक पर्टिकुलर स्टूडेंट उस टीचर को बहुत ज़्यादा पसंद था और वो जो टीचर था वो हमेशा उस बच्चे की तारीफ़ किया करता था। तो अक्सर हमारे साथ भी होता है ना, जब हमारी टीचर कोई एक बच्चे की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करती है तो हम उससे जेलस हो जाते हैं। हम ये सोचने लगते हैं कि हम में ऐसी कौन सी क्वालिटी नहीं है कि टीचर हमारी तारीफ़ नहीं करती, लेकिन इस बच्चे की, हमारे फ्रेंड की या हमारे क्लासमेट की हमेशा तारीफ़ करती है, फिर हमें वो चीज़ अच्छी नहीं लगती, राइट? तो ऐसा ही उस क्लास के दूसरे बच्चों के साथ भी हो रहा था। तो उन बच्चों ने डिसाइड किया कि वो टीचर से पूछेंगे कि इस बच्चे में क्या क्वालिटी है जो हम में नहीं है। तो टीचर ने कहा, ये बच्चा हमेशा ही बात सुनता है, क्लास में बहुत ध्यान देता है और अपना होमवर्क भी टाइम पे कंप्लीट करता है। तो दूसरे बच्चों ने कहा, हम भी तो ये सब करते हैं, तो फिर ये हमसे अलग कैसा हुआ या हमसे बेहतर किस तरह से हुआ? तो टीचर ने कहा, अच्छा ठीक है, अगर आप लोगों को लगता है कि ये आप ही की तरह है, सेम है, तो मैं आज आप लोगों को एक असाइनमेंट दूंगा और जो भी वो असाइनमेंट को बहुत ही अच्छे से करके आएगा, मैं पूरी क्लास के सामने उसे गिफ्ट भी दूंगा, उसे अप्रिशिएट भी करूंगा। जिसके बाद उस टीचर ने बच्चों को कहा, आपको एक एप्पल लेना है और उसे ऐसी जगह रखना है जहां उसे कोई भी देख ना सके। बच्चों को लगा इतना आसान काम, ये तो बहुत इजी है, हम तो यूं ही कर लेंगे। सारे बच्चे खुशी-खुशी अपने घर चले गए। अगले दिन जब वो लौट कर आए तो टीचर ने कहा, मैंने आपको जो काम कहा था, क्या आप लोगों ने वो काम किया? एक बच्चे ने कहा, हाँ मैंने उसे कबर्ड में छुपा दिया, किसी ने नहीं देखा। एक बच्चे ने कहा, मैंने मेरे बेड के पास रख दिया, किसी ने नहीं देखा, मेरे मम्मी डैडी ने भी नहीं देखा। किसी ने कहा, मैं उसे गार्डन में रख आया। फिर वो जो टीचर का फेवरेट स्टूडेंट था, टीचर ने उसे खड़े होने के लिए कहा और कहा कि मुझे बताओ तुमने उस एप्पल को कहाँ रखा।
तो वो बच्चा चुप हो गया, उसने एप्पल टीचर के सामने निकाला और कहा कि नहीं, मैं इसे कहीं पे भी नहीं रख पाया। तो टीचर ने कहा, क्यों, तुम्हें कोई ऐसी जगह नहीं मिली जहाँ इसे कोई ना देख सके? तो उसने टीचर को देख के कहा कि क्या कोई ऐसी जगह होती है जहाँ अल्लाह हमें नहीं देख रहा हो? कितनी बड़ी बात है ना बच्चों, हम कितनी चीज़ें करते हैं और ये सोचते हैं हमारी मम्मी को नहीं पता चलेगा, हमारे दोस्तों को नहीं पता चलेगा, हम चुपके से ये खा लेते हैं या हम चुपके से कभी डैडी की पर्स से पैसे ले लेते हैं, बोलते नहीं हैं, अपने फ्रेंड की बुक छुपा देते हैं परेशान करने के लिए कि नहीं पता चलेगा। लेकिन क्या कोई भी ऐसा काम है जो हम करें और अल्लाह को पता ना चले? या क्या कोई ऐसी जगह मौजूद है जहाँ अल्लाह ना हो? या क्या कभी ऐसे हो सकता है कि अल्लाह नहीं जाने कि हमने क्या किया है? हम जो भी करते हैं, अच्छे काम बुरे काम, अल्लाह उन हर चीज़ों को देखता है। तो जब भी हमें कोई बुरा काम करने का ख्याल आए तो हमें ये सोचना चाहिए कि भले ही मेरे मम्मी डैडी यहाँ नहीं है, मेरे दोस्त यहाँ नहीं है, मेरे अपने यहाँ नहीं है, लेकिन अल्लाह तो यहाँ है। और अगर मैं ये चीज़ करूँगा तो अल्लाह को कितना बुरा लगेगा और ये चीज़ कितनी गलत भी होगी। और अगर हमारे दिल में ये एहसास पैदा हो जाए कि अल्लाह हर जगह है तो हम अपने आप ही बुराई से दूर हो जाएंगे। तो हमें अब से इस बात को याद रखना है कि Allah is everywhere, God is everywhere. तो अब से हम, मैं भी और आप भी ये कोशिश करेंगे ना कि हम याद रखें कि अल्लाह हर जगह है, तो हमें कोई बुरा काम नहीं करना है, बल्कि हमें वो काम करना है जिसके ज़रिए हम अल्लाह को और हमारे वक्त के इमाम को खुश कर सके। तो आइए देखते हैं कि सिस्टर फ़ातिमा अब आपके लिए क्या लेके आई हैं।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हमने अब तक तीन एपिसोड्स में हमारे सेशन में ये सीखा कि हम लोग मुहर्रमुल हराम को क्यों गम का महीना मानते हैं। फिर हमने सीखा कि हम लोगों को किस तरह मजलिस व अज़ादारी करना चाहिए। फिर हमने सीखा कि अगर कोई हम पे एतराज़ करे तो उसका क्या जवाब है। आज हम इस पर एक लास्ट एपिसोड करेंगे इस अज़ादारी के टॉपिक पर, और फिर हम बैक टू इस्लामिक लॉज आ जाएंगे। किड्स, आज हम बात करेंगे कि करबला हमें क्या दर्स देती है। वैसे करबला अपने आप में एक बहुत बड़ी दर्सगाह है, यानी एक बहुत बड़ी इंस्टीट्यूशन है। इससे हमें बहुत कुछ सीखने मिलता है, जैसे वफ़ादारी, मारिफ़त इमाम, कुर्बानी, ये सब हम करबला से सीखते हैं। लेकिन आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे वो है झूठ पर सच की जीत। यानी जो झूठ होता है इसकी ज़िंदगी बहुत कम होती है, बहुत छोटी सी होती है, लेकिन सच जब तक खामोश है तब तक ठीक है, लेकिन जब सच खुलकर सामने आता है तो झूठ दरबदर हो जाता है। यज़ीद ने क्या झूठ फैलाया था? यज़ीद ने ये झूठ फैलाया था कि माज़ अल्लाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खिलाफत चाहते हैं, क्योंकि बनी हाशिम का तो मकसद ही खिलाफत हासिल करना है। यहाँ तक कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद लोग उनके घर वालों को बागी कह रहे थे, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह को बागी की बहन कहा, कहा जा रहा था। और ये कौन कह रहा था? वो लोग जो उनके नाना का कलमा पढ़ते हैं, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, जिनके नाना ने कलमा पढ़ना सिखाया, उनको वहाँ के लोग बागी के नाम से बुला रहे थे। उस वक्त तो यजीद को ये लगा, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ाहिरी तौर पर शहीद हो गए, तो जब एक जंग में इस तरह से होता है कि सारे लोग शहीद हो जाते हैं और दूसरी तरफ लोग बाकी होते हैं, यानी वो वाली पार्टी जीत जाती है, वो साइड जीत जाता है। तो यजीद को ये लगा कि इमाम हुसैन कत्ल हो गए, मैं जीत गया, ज़ाहिरी तौर पर सबको यही लगा। लेकिन किड्स, आज 1400 साल बाद हम क्या मानते हैं कि यजीद मलून है, यानी लानत का हकदार है, हर बुराई का सरचश्मा है। वहीं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हक की एक मिसाल बन गए हैं। जब हम बात करते हैं हक और बातिल की, तो सबसे पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और यजीद ही हमारे सामने आते हैं। अब इस चीज़ को हम अपनी ज़िंदगी में कैसे अमल में लाएं किड्स? जैसे कि हम जानते हैं कि हम लोगों को सबसे पहले हर वक्त सच का साथ देना चाहिए, सच बोलना चाहिए, अपनी ज़िंदगियों में सच के लिए खड़े रहना चाहिए। अगर हमारे फैमिली में भी कहीं कोई गलत हो रहा है तो हम लोगों को हक की तरफ होना चाहिए। देखिए किड्स, मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, जो सच की ज़िंदगी है ना, ये बहुत आसान होती है, लेकिन जो झूठ की ज़िंदगी है ना, बहुत मुश्किल होती है। एक फ़रेब भरी ज़िंदगी जीना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपको हर वक्त एक तरह का एक्ट करना पड़ता है कि आप इस तरह के हैं, इस तरह के नहीं हैं। सेकेंडली, हर वक्त ये डर होता है कि कब आपका राज खुल जाएगा और सारी चीज़ें लोगों को पता चल जाएंगी। तो एक जो सच की ज़िंदगी है ये बहुत आसान है जीना। तो आप लोगों को मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि हमेशा सच के साथ रहें। और आज हमारे जो वक्त के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर्दे गैबत में हैं, यानी हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बारहवें इमाम, ये जब हमें बुलाएं, ये जब हमसे तकाज़ा करें, तो हम लोगों को उनके लिए पहुंचना चाहिए, जिस तरह इमाम हुसैन के वक्त उनके लिए लोग पहुँचे। मेजॉरिटी इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ थी, लेकिन फिर भी कुछ मुट्ठी भर लोग थे जो इमाम को सही जानते थे। और हम लोगों को हमेशा इस बात का ख़याल रहना चाहिए कि मेजॉरिटी कुछ भी कहे, हमें अपने इमाम का साथ कभी नहीं छोड़ना है और अपने इस दीन पे, अपने इस ईमान पर बाकी रहना है। देखते हैं सिस्टर सुकैना हमारे लिए आज कौन से सूरे की तफसीर लाई हैं।
अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम सूरह अलक की तफसीर को डिस्कस करेंगे। सूरह अलक की पहली दस आयतों को हमने पिछले एपिसोड में डिस्कस कर लिया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस एपिसोड को जाके देख सकते हैं। तो आइए बाकी की नाइन आयतों को कंटिन्यू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेवेंथ आयत, अरअइत इन काना अलल हुदा।
तो इस आयत में अल्लाह क्वेश्चन करता है, क्या तुमने देखा अगर वो बंदा हिदायत पे हो? जैसे हमने आयत नंबर टेन में डिस्कस किया था कि जो शख्स नमाज़ पढ़ता है तो अल्लाह उसको कंटिन्यू कर रहा है इस आयत में और पूछता है कि क्या आपने देखा है उस इंसान को जो नमाज़ पढ़ता हो या जो हिदायत करता हो। ट्वेल्थ आयत, औ अमर बित्तक़वा। इस आयत में अल्लाह क्वेश्चन करता है, क्या आपने देखा है उस शख्स को जो तकवे की तरफ हिदायत करता है। थर्टीन्थ, अरअइता इन कज़्ज़बा व तवल्ला। इस आयत में अल्लाह क्वेश्चन करता है कि क्या आपने उस शख्स को देखा है जो इसे झुठलाता है और मुंह फेर लेता है। तो इस आयत में अल्लाह उस शख्स के बारे में मेंशन कर रहा है कि जो शख्स अच्छे काम करने से, इबादत करने से मना करता है और जब अगर कोई उसे हिदायत करे या नसीहत करे तो वो झुठलाता है और मुंह फेर लेता है। फोर्टीन्थ, अलम या अलम बि अन्नल्लाह यरा। तो इस आयत में अल्लाह क्वेश्चन करता है, क्या उसे नहीं मालूम कि अल्लाह उसे देख रहा है? कि जो शख्स अल्लाह की आयतों को झुठला रहा है तो अल्लाह क्वेश्चन करता है, क्या उसे नहीं पता कि अल्लाह उसे देख रहा है कि वो झुठला रहा है? क्या उसे डर नहीं लगता अल्लाह से? फिफ्टींथ, कल्ला लइन लम यंतही लनस्फ़अम बिन्नासिया। तो इस आयत में अल्लाह कहता है कि अगर वो शख्स इन हरकतों से बाज नहीं आएगा तो उसे पेशानी के बल घसीटा जाएगा। सिक्सटींथ, नासियतिन काज़िबतिन ख़ातिआ। सिक्सटींथ वाली आयत में अल्लाह फरमाता है कि वो पेशानी जो झूठी है और जो गुनहगार है, यानी अल्लाह उस शख्स की बात कर रहा है कि जो अल्लाह को झुटलाता है, जो अल्लाह की आयतों को झुटलाता है, तो अल्लाह कहता है उस शख्स को पेशानी के बाल से घसीटा जाएगा। सेवनटीन्थ, फलियद उनादिया। तो इस आयत में अल्लाह कहता है उस शख्स से कि तुम अपने तमाम हामियों को बुला लो। कौन सा शख्स? जो शख्स अल्लाह की नाफरमानी करता है, जो अल्लाह को झुटलाता है। अल्लाह कहता है उन तमाम शख्स को तुम बुला लो जिनके साथ तुम इन कामों को अंजाम देते थे। एटीन्थ, सनदउज़ ज़बानिया। और अल्लाह इस आयत में फरमाता है कि हम भी दोज़ख के फरिश्तों को बुलाएंगे। नाइनटीन्थ आयत और लास्ट आयत। तो अल्लाह आखिरी आयत में हमें नसीहत करता है कि अगर तुम्हें कोई आके कहे कि अल्लाह की नाफरमानी करो या इन बातों को अंजाम ना दो, तो अल्लाह कहता है कि तुम्हें इनकी बात को हरगिज़ नहीं सुनना है और सजदा करना है और अल्लाह की कुर्बत को हासिल करना है। तो इन तमाम आयतों से हम क्या सीखते हैं, इस सूरे से हम क्या सीखते हैं कि जो भी हमारे पास है, कि अल्लाह ने जो भी हमें अता किया है वो सब अल्लाह की जानिब से है, और जब हमें मिल गया है तो हमें अल्लाह की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें अब अल्लाह की ज़रूरत नहीं है। सेकंड बात कि जब कोई शख्स हमें अच्छी बात सिखा रहा हो, हमें हिदायत दे रहा हो, तो हमें चाहिए कि हम उस शख्स की बात को सुनें और अपना मुंह ना मोड़ लें।
थर्ड और लास्ट थिंग जो अल्लाह हमें इस सूरे के ज़रिए नसीहत करता है कि जब भी कोई शख्स आके आपसे कहे कि अल्लाह की तरफ मत जाओ, नमाज मत पढ़ो, कुरान मत पढ़ो और ये तमाम चीज़ें तुम्हें कोई काम नहीं आने वाली है, तो अल्लाह कहता है कि तुम उन शख्स को मत सुनो और अल्लाह की कुर्बत हासिल करो, या जो अल्लाह ने कहा है तुम्हें करने के लिए उस काम को अंजाम दो। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। तो आइए देखते हैं सिस्टर नीलम हमारे लिए कौन से क्विज क्वेश्चंस लेके आई हैं।
तो आइए प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हैं हमारे इस हफ्ते के क्विज सेक्शन की तरफ। तो आइए अब आपको रूबरू करवाते हैं इस हफ्ते के सवालात से। ये रहे सवालात आपकी टीवी स्क्रीन पर। शब आशूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में फ़ौज यजीद से कौन आया था? शब आशूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में फ़ौज यजीद से कौन आया था? हुर के क्या मायने हैं? हुर के क्या मायने हैं? नन्हे शहीद जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम पे तीर किसने चलाया था? नन्हे शहीद जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम पे तीर किस मलून ने चलाया था? सो किड्स, अगर आप इन सवालों के सही जवाबात जानते हैं तो हमारी व्हाट्सएप डिटेल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। हमें जल्द से जल्द इन क्वेश्चंस के सही आंसर्स भेज दें। ये रहे पिछले हफ्ते पूछे गए सवालों के सही जवाबात आपकी टीवी स्क्रीन पर। जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम हमारे किस इमाम के बेटे हैं? आप हमारे तीसरे इमाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। आपकी उम्र मुबारक करबला में कितनी थी? आपकी उम्र मुबारक करबला में अठारह साल थी। आपके टाइटल्स क्या हैं? आपके टाइटल है शबीए पैगंबर। ये रहे विनर्स के नाम आपकी टीवी स्क्रीन पर।
सैयद अली समद रिजवी मुंबई, मुज़म्मिल हुसैन छत्तीसगढ़, वालिहा ज़हरा लखनऊ, निखत फ़ातिमा छत्तीसगढ़, चारनिया सानिया ज़हरा मोहम्मद तकी गुजरात से।
इसी के साथ टीम Sunday Madrasah को दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए Channel WIN के साथ। पैगाम इंसानियत। शुक्रिया।